तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी नवरात्रि स्पेशल समक के चावल की Puri बनाने की रेसिपी। तो हमने यहाँ पे समक के चावल का आटा लिया है तो उससे हमने यहाँ पर इन पूड़ियों को तैयार किया है, जो बनाने में बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे लिए है बॉइल्ड आलू। बॉइल्ड आलू के अंदर हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच सेंधा नमक, एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पे डाला है काली मिर्च का पाउडर, साथ में हमने डाला है धनिया पत्ते। इसके बाद में आलूओं का यहाँ पे हमने पीस दिया और यहाँ पे उसका एक आटा लगा के तैयार कर दिया। इसके बाद में हमने यहाँ पे एक कटोरी ऐड किया है समक के चावल का आटा। उसको इसके अंदर ऐड करने के बाद हमने यहाँ पे समक के चावल का डो बना के तैयार कर लिया। अब इस डो से हम यहाँ पर छोटे छोटे इसके पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसके इतने पेड़े बना लिए हैं। साथ में हमने एक कटोरी के अंदर समक के चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास समक का चावल नहीं है तो आप समक के चावल को यहाँ पे मिक्सी में एक बार ग्राइंड करके इसका पाउडर बना सकते हैं। ये आसानी से बन जाता है। इसके बाद में जो हमने यहाँ पे पेड़े बनाए थे उसके हम टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड करेंगे और इस तरीके से यहाँ पर हाथों से ही इसको यहाँ पे बेल लेंगे। अगर आप चाहें तो चकले बेलन पे भी इसको कर सकते हैं, पर ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो हमने यहाँ पे हल्के से आटे के अंदर इसको लगाया और इस तरीके से इसको तैयार कर दिया। तो ये Puri बनाने की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान है। समा के चावल की पूड़ियाँ आप भी ज़रूर बनाएं। ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है और इसको बनाना बहुत आसान है। तो इस सुपर डिलीशियस रेसिपी रेसिपी को आप भी ज़रूर एक बार बनाएं। तो इसी तरीके से आप भी नवरात्रि के अंदर इसको यहाँ पे बना के तैयार करें। तो हमने यहाँ पे समा के चावल की Puri के साथ में यहाँ पे रखे हैं दही, साथ में हमने यहाँ पे साथ में यहाँ पे रखे हैं हमने आलू। तो आलू की सब्ज़ी यहाँ पर जो नवरात्रि वाले आलू की सब्ज़ी है वो आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। और इसी तरीके से आप भी यहाँ पे समा के चावल की Puri को एक बार ज़रूर ट्राई करें। आज की वीडियो आपको कैसी लगी वो आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारी पूड़ियाँ हैं ये बहुत ही ज़्यादा फूली है और इन पूड़ियों को बनाना बहुत आसान है। तो ये पूड़ियाँ जो होती है हमारी पंद्रह से बीस मिनट में बन के तैयार हो जाती है। व्रत के अंदर आप भी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। आज की वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर। साथ में आप मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में आप इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में। और आपको वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे ज़रूर बताएं। साथ में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पे, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।